अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Mehzis kitchen. आज मैं आपको bathue ke kofte की रेसिपी बताऊंगी। आइए देखते हैं bathue ke kofte की रेसिपी। सबसे पहले परात में हम bathue को डालेंगे। bathue को हमने अच्छे से काट के धो के तब हमने परात में डाला है। अब हम इसमें हाफ़ के जी बेसन ऐड करेंगे। हाफ़ के जी हमने bathua लिया है, हाफ़ के जी हमने बेसन लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच garam masala. इस तरह से सभी चीज़ों को अच्छे से गूंथ लेंगे। bathua हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। हम आम तौर पर इसको विंटर्स में खाते हैं। आप भी ज़रूर बना के खाइए इसको। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी से इसकी कंबाइंड अच्छे से हो जाएगी। पानी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे। इसका आटा हम ज़्यादा पतला नहीं गूंदेंगे। जिस तरह से हम रोटी बनाने के लिए आटा यूज़ करते हैं उस तरह का हम इसके लिए आटा गूंथेंगे। थोड़ा सा पानी और डालेंगे और bathue को अच्छे से गूंथ लेंगे। हमारा आटा गूंथ के तैयार हो गया। तकरीबन आधा कप पानी हमारा इसमें लगा है। फ्रेंड्स, अब हम kofte बनाएंगे। इस तरह से हाथ में हम थोड़ा सा आटा लेके अच्छे से घुमाते हुए हम kofte बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के kofte हम बनाएंगे और इसे प्लेट में रख लेंगे और हम हम बाकी के kofte भी तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं। bathue ke kofte बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, आप इसको इजीली बना सकते हैं और कभी भी इसको खा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जल्दी से हम अपने bathue kofte तैयार कर लेते हैं। इस तरह से वन बाय वन हमने सारे रोल बना के रख लिए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे kofte बना लिए हैं, बिल्कुल परफेक्ट बने हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, आप चाहें तो भगोना भी ले सकते हैं। अब हम इसमें एक लीटर पानी ऐड करेंगे। गैस फ्लेम हमने हाई रखी है। पानी को हमें तेज़ गर्म करना है। देखिए फ्रेंड्स, पानी हमारा गर्म हो गया। अब हम कढ़ाई के ऊपर छन्ना रखेंगे और इसको हमें स्टीम के लिए यूज़ करना है। अब छन्ने के ऊपर हम kofte रखेंगे। चारों तरफ अच्छे से हमें kofte रखने हैं और कोफ्तों को हम स्टीम करेंगे छन्ने के ज़रिए। आप चाहें तो और भी तरीके से स्टीम कर सकते हैं कोफ्तों को, लेकिन इस तरीके से भी हमारे kofte बहुत ही अच्छे से स्टीम हो जाते हैं। अब हम लिड लगा के तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट्स तक इसको स्टीम करेंगे हाई गैस फ्लेम पे।
ट्वेंटी मिनट्स हो गए। अब हम कोफ्तों को दो से तीन मिनट तक पलट के भी स्टीम करेंगे। इस तरह के सभी कोफ्तों को हम पलट देंगे। अब हम कोफ्तों को टू से थ्री मिनट तक दोबारा स्टीम करेंगे हाई गैस फ्लेम पे। थ्री मिनट्स हो गए। आइए चेक करते हैं कि हमारे kofte कैसे बने हैं। देखिए फ्रेंड, बहुत ही अच्छे से हमारे kofte बन गए हैं। गैस फ्लेम बंद कर कर अब हम कोफ्तों को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब कोफ्तों को हम इस तरह से कट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम सभी कोफ्तों को कट कर लेंगे। बहुत ही मुलायम बने हैं। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही मुलायम kofte बने हैं। सभी kofte हमने इस तरह से कट कर लिए। अब हम कोफ्तों की Gravy के लिए मसाला तैयार करते हैं। ये हमने नौ से दस हमने लहसुन के जवे लिए हैं। थोड़ा सा हमने अदरक लिया है। एक हमने बड़े साइज़ की प्याज ली है। आप चाहें तो दो प्याज ले सकते हैं, ये मेरी बड़े साइज़ की है। दो हमने टमाटर लिए हैं। इन सबको मिक्सर में ग्राइंड करेंगे। अब एक कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे, ऑयल को गर्म करेंगे। ऑयल हमने तकरीबन एक कप लिया है। गैस फ्लेम बंद कर देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया। अब हम इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे। ज़ीरा हमने तकरीबन एक चम्मच लिया है। ज़ीरे को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। ज़ीरा भुनने के बाद अब हम इसमें अपना Gravy ऐड करेंगे। Gravy के लिए हमने प्याज, लहसुन, अदरक लिया था और टमाटर भी लिया था और इसको चलाते हुए अच्छे से भूनना है हाई गैस फ्लेम पे। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक हमने स्वाद अनुसार लिया है। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और भून लेंगे हाई गैस फ्लेम पे। मसाले को अच्छे से भूनने के लिए अब हम इसमें लिड लगा के इसको दो से तीन मिनट तक भूनेंगे हाई गैस फ्लेम पे। टू मिनट्स हो गए। गैस फ्लेम हमने मीडियम रखा है। हमारा मसाला भुन गया है। देखिए फ्रेंड्स, तेल अलग हो गया और हमारा मसाला अलग हो गया। इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए मसाला भुनने के लिए। इसको एक बार चला देंगे।
गैस फ्लेम मीडियम कर दिया अब हमने। अब Gravy में हम अपने bathua ke kofte डालेंगे और इसको Gravy में अच्छे से मिक्स करेंगे। चारों तरफ से हमें अच्छे से चलाते हुए इसको मिक्स करना है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे चैनल की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। kofte मसाले में अच्छे से मिक्स होने के बाद अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे। पानी हमने बिल्कुल सेंटर में डाला है और इसे ढककर तकरीबन दो से तीन मिनट तक पकाएंगे लो गैस फ्लेम पे। देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट हो गए, गैस फ्लेम हमने बंद कर दिया। हमारे kofte बनकर तैयार हो गए। बहुत ही लाजवाब kofte बने हैं, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए फ्रेंड, kofte बहुत ही बेहतरीन बने हैं। अब हम इसको एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।